हाय एवरीवन, अगर आप हेयर ट्रांसप्लांट कंसिडर कर रहे हैं और हेयर ट्रांसप्लांट की कॉस्ट को लेके आपके कोई सवाल हैं तो आज के वीडियो में मैं ये सारी बातें आपको बताने वाली हूँ। हेयर ट्रांसप्लांट की कॉस्ट बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करती है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप कहाँ से हेयर ट्रांसप्लांट करा रहे हैं, जिन डॉक्टर से आप करवा रहे हैं वो कितने क्वालिफाइड हैं, कितने एक्सपीरियंस्ड हैं। और ऐसा इसलिए क्योंकि जितना आपके डॉक्टर क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस्ड होंगे हेयर ट्रांसप्लांट को लेके तो उतना आपका एंड रिजल्ट अच्छा होगा, क्योंकि आपके डॉक्टर को पता होगा कि आपका डोनर एरिया कैसा है, आपके डोनर एरिया के से मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हेयर ट्रांसप्लांट में कैसे करनी है। आपके डॉक्टर को पता होगा कि वो सही लेटेस्ट टेक्निक से आपका हेयर ट्रांसप्लांट करेंगे और इसके अलावा कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हेयर ट्रांसप्लांट की वो ध्यान में रखेंगे। हेयर ट्रांसप्लांट के दौरान कोई रिस्क या कॉम्प्लिकेशंस हो तो उसे मैनेज करना आपके डॉक्टर को आना चाहिए। उसके अलावा आपके डॉक्टर को ये पता होगा कि किस तरीके से बेस्ट आपका रिज़ल्ट दिया जा सकता है। हेयर लाइन अगर कंस्ट्रक्ट करनी है तो उसके लिए क्या हेयर फॉलिकल का डायरेक्शन रहेगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इसी पर आपके हेयर ट्रांसप्लांट का एंड रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट डिसाइडिंग फैक्टर तो ये हुआ। अगला डिसाइडिंग फैक्टर है कि आप जिस जगह से करा रहे हैं उस जगह का इंफ्रास्ट्रक्चर। तो अगर ऑपरेशन थिएटर अच्छा है, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी सर्जरी के दौरान। हेयर ट्रांसप्लांट कोई एक छोटा प्रोसीजर नहीं है, ये एक प्रॉपर सर्जरी है, इसलिए ऑपरेशन थिएटर अच्छा होना पड़ेगा। जहाँ भी आप करा रहे हैं वहाँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ होनी पड़ेंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना पड़ेगा, पूरी तरह से वो हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर इक्विप्ड होना पड़ेगा। और इसमें ये भी ज़रूरी है कि जो भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए जाएं वो लेटेस्ट हों और सही टेक्निक हो और उनकी टीम बहुत अच्छी हो। तो अब टीम भी बहुत ज़रूरी है, ये एक डॉक्टर का काम नहीं है, इसमें डॉक्टर्स बहुत सारे डॉक्टर्स लगते हैं, साथ में टेक्नीशियंस लगते हैं। तो एक प्रॉपर टीम बिल्डअप होगी और वो टीम अगर एक्सपीरियंस्ड हो, क्वालिफाइड हो, उन्होंने बहुत सारे हेयर ट्रांसप्लांट करे हों, क्लिनिक पूरी तरह से इक्विप्ड हो, लेटेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हेयर ट्रांसप्लांट के दौरान जिन भी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो लेटेस्ट हों, तो आपका एंड रिज़ल्ट इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा। और क्योंकि इन सारी चीज़ों में कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, इसलिए हेयर ट्रांसप्लांट का रिज़ल्ट भी इन चीज़ों पे डिपेंड करेगा। और क्योंकि कॉस्ट इन्वॉल्व है इसलिए हेयर ट्रांसप्लांट की कॉस्ट इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगी। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जिस पे हेयर ट्रांसप्लांट की कॉस्ट डिपेंड करेगी वो है कि जिन पेशेंट का हेयर ट्रांसप्लांट हो रहा है उनका डोनर एरिया कैसा है, कितने ग्राफ्ट्स की ज़रूरत है उन्हें और किस एरिया का हेयर ट्रांसप्लांट हो रहा है। अगर कोई स्पेशल टेक्निक की ज़रूरत है अच्छा रिज़ल्ट देने के लिए, जैसे कि अगर बियर्ड एरिया का हेयर ट्रांसप्लांट है, अगर आईब्रो का हेयर ट्रांसप्लांट है, अगर बॉडी हेयर इस्तेमाल हो रहे हैं हेयर ट्रांसप्लांट करने के लिए, या क्राउन एरिया का हेयर ट्रांसप्लांट है, कोई ऐसी टेक्निक की ज़रूरत है जिसमें एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत है या टेक्निक की ज़रूरत है, या जैसे किसी के कर्ली बाल हैं तो कर्ली बालों का हेयर ट्रांसप्लांट थोड़ा अलग तरीके से होगा। तो ये इन पर भी डिपेंड करेगा कि जिन पेशेंट का हेयर ट्रांसप्लांट है उनका स्कैल्प कैसा है और किस जगह का हेयर ट्रांसप्लांट है। इन सारी बातों में अगर एक स्पेशलिस्ट की ज़रूरत है तो उस पर भी आपके हेयर ट्रांसप्लांट की कॉस्ट डिपेंड करेगी। तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि हेयर ट्रांसप्लांट में बहुत एफर्ट लगता है, बहुत हार्ड वर्क लगता है। ये एक बहुत ही स्किल्ड काम है, ये एक आर्ट भी है और एक साइंस भी है। इसमें बहुत एक्सपर्टीज़ और एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। और आ, क्योंकि ये एक प्रॉपर सर्जरी है, ये एक बहुत छोटा प्रोसीजर नहीं है, इसलिए compromising on the cost of hair transplant would mean compromising on your health and compromising on the end result of your hair transplant. I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन और हेयर के ऐसे और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप मुझे यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब और इंस्टाग्राम हैंडल है DMC Trichology और Dadu medical centre. Thanks for watching.